दोस्तों आज के वीडियो में हम फोकस करेंगे बैटरी चार्जिंग के ऊपर। तो दोस्तों ये वीडियो आप पूरा अगर देख लिया ना तो चुटकी में बैटरी चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों हम मल्टीमीटर्स यूज करके हम आपको नहीं बताएंगे दोस्तों, क्योंकि कितना मैकेनिक भाइयों का मल्टीमीटर चलाना नहीं आता है दोस्तों, समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो दोस्तों ये टेस्टी लैम्प के ज़रिए से हम आपको बताएंगे कि चुटकी में ये टेस्टी लैम्प के ज़रिए से हम कैसे बैटरी चार्जिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों चलिए ना देरी करते हुए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बैटरी चार्जिंग समस्या को दूर करने से पहले दोस्तों सबसे पहला दोस्तों ये बैटरी के जो ये प्लस टर्मिनल है, यहाँ देखिए हम लोगों ने ओपन करके यहाँ रख दिए है दोस्तों, ये ओपन कर लेना दोस्तों, ठीक है। तभी दोस्तों पकड़ में आएगा कि एक्चुअली में कहाँ से प्रॉब्लम है बैटरी चार्जिंग की प्रॉब्लम, ठीक है। और ये रेक्टिफायर भी दोस्तों ओपन कर लेना दस एम एम की बोल्ट से जो यहाँ लगा रहता है दोस्तों, ठीक है, ये भी ओपन कर लेना, ठीक है। और दोस्तों ये जो चाबी है ना, ये चाबी को ऑन करके नहीं चेकअप करना दोस्तों, ठीक है। ये चाबी को ऑफ करके रखना है दोस्तों, ठीक है। ऑफ करके चेक करना होता है कि एक्चुअली में बैटरी चार्जिंग प्रॉब्लम कहाँ से है, तो ये ऑफ करके ही रखिएगा दोस्तों, किक यूज करके हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों सबसे पहला इतना सारा काम आप कर लेना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये रेक्टिफायर पर फोकस करना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये रेक्टिफायर है, ठीक है। और दोस्तों कुछ नहीं करना है, ये अगाड़ी के जो वाइजर है ना यहाँ के, ये होंडा कंपनी के एविएटर स्कूटर है दोस्तों, ये जो अगाड़ी के वाइजर है ना, यहाँ जो कवर लगा रहता है, सिर्फ इसी को ओपन करना है दोस्तों, कुछ छेड़खानी नहीं करना है, कुछ तेला बेला काम नहीं करना है दोस्तों, सिर्फ यहाँ के कवर ओपन करना है, ठीक है। जो यह चाबी में हम आपको बता देते हैं, ये चाबी में देख सकते हैं दोस्तों, ये तीन और ये अलग से एक चार वायर लगा हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों चलिए हम इस पर फोकस करेंगे। सबसे पहला ना दोस्तों, ये पहला इतना सारा वायर में से ना हमको ढूंढना होगा, हमको पता करना होगा। सबसे पहला ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको यानी कि कंफर्म होना चाहिए, ठीक है। इतना सारा वायर है लेकिन कौन है बैटरी चार्जिंग कॉइल का वायर दोस्तों, ठीक है, जिस वायर से बैटरी चार्ज होता है। तो सबसे पहला ये ढूंढिएगा आप, तो ये देखिए पूरा का पूरा उजला कलर के वायर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो ये पूरा का पूरा सफ़ेद वाला वायर है ये कहाँ से आता है, तो ये आता है मैग्नेट कॉइल से, ठीक है। और इसी के ज़रिए से हमारा बैटरी चार्ज होता है दोस्तों। तो ये मैग्नेट कॉइल से एसी करंट आता है सफ़ेद वाला वायर में। तो सबसे पहला ये सफ़ेद वाला वायर चेक करना होता है, ठीक है, कि ये वाला वायर बीच में से कहीं कट है कि दोस्तों चार्जिंग कॉइल ख़राब है, जो मैग्नेट कॉइल में कॉइल लगा रहता है, कॉइल ख़राब है कि ये वाला वायर कट है, ठीक है। तो दोस्तों ये टेस्टी लैम्प के ज़रिए से हमको पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला हम चेक करके हम आपको बताते हैं। ये टेस्टी लैम्प का एक वायर दोस्तों देख सकते हैं, इसमें यानी कि लगा लेना है दोस्तों, देख सकते हैं।
इस प्रकार के एकदम प्रॉपर तरीका से लगाना है दोस्तों, ताकि प्रॉपर तरीका से चेक हो पाए, ठीक है। और ये के टेस्टी लैम्प का वायर दोस्तों कहाँ देना है, तो बॉडी अर्थिंग देना है दोस्तों। ये एकदम सटीक तरीका है और इजी तरीका है दोस्तों, आप एकदम आसानी से कर सकते हैं चेक, ठीक है। तो दोस्तों और देखिए हम यहाँ लगा लिए हैं, ठीक है। अब दोस्तों किक यूज करना है। किक यूज करने पर दोस्तों अगर ये टेस्टी लैम्प ऑन होता है, ये जगता है, तो हमको ये पता चलता है कि सफ़ेद वाला जो वायर है मैग्नेट कॉइल से लेके और ये रेक्टिफायर तक के बीच में कहीं से कट नहीं है और चार्जिंग कॉइल यानी कि मैग्नेट कॉइल सही है दोस्तों। ये अगर जगता है तो, अगर ये बलता है तो, अगर नहीं बलता है किक यूज, किक यूज करने पर ये बल्ब नहीं जगता है, नहीं बलता है, उस केस में दोस्तों सफ़ेद वाला वायर आप चेक करिएगा, कहीं बीच में से कट हो सकता है या दोस्तों मैग्नेट कॉइल ख़राब हो सकता है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए किक यूज करके हम यानी कि पता कर सकते हैं। तो दोस्तों यानी कि ये जो बल्ब है ये जग रहा है, ये बल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों हमको ये कंफर्म हो जाना चाहिए, ये ये सफ़ेद वाला वायर जो दोस्तों हम यहाँ लगाया है ये, ठीक है, ये यानी कि कहीं से कट भी नहीं है, एकदम सही है और चार्जिंग कॉइल एकदम सही है दोस्तों, ये जग रहा है। अगर नहीं जगता तो यानी कि कंफर्म हो जाइए मैग्नेट कॉइल में खराबी होगा या दोस्तों ये सफ़ेद वाला वायर बीच में से कहीं कट होगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ तक इनपुट करंट ये रेक्टिफायर में घुस रहा है एसी करंट। अब चेक करना है आउटपुट करंट, इनपुट तो सही आ रहा है, अब चेक करना है आउटपुट करंट। तो आउटपुट करंट दोस्तों इतना सारा वायर में से कौन सा वायर है आउटपुट करंट, ठीक है। तो ये देखिए ये लाल वाला वायर आउटपुट करंट है, ये उजला वाला वायर एसी करंट इनपुट ये रेक्टिफायर में घुसता है और रेक्टिफायर क्या करता है एसी को डीसी में कन्वर्ट करके बाहर करंट निकालता है बैटरी चार्ज करने के लिए। ये लाल वाला वायर ये आउटपुट करंट है। तो आउटपुट करंट दोस्तों हम चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, या दोस्तों आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं दोस्तों। यही लाल कलर के वायर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ भी आया है, ठीक है। तो आपके मर्जी आपके इच्छा, आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं ये लगा के टेस्टी लैम्प का ये दोनों वायर, ठीक है, और यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए डायरेक्ट दोस्तों हम यहाँ से ही हम चेक कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। आप पे आपके मर्जी है दोस्तों, आप यहाँ से भी दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ यानी कि एक टेस्टी लैम्प का वायर दोस्तों लगा के, ठीक है, और एक दोस्तों एक ये टेस्टी लैम्प का वायर यहाँ बॉडी से अटैच करके किक यूज करके आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ से चेक नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट ये लाल कलर के वायर डायरेक्ट यहाँ पे आया है दोस्तों, तो हम यहाँ यानी कि डायरेक्ट चेक कर सकते हैं दोस्तों। चलिए यहाँ हम इस तरीके से यहाँ टच कर लेते हैं, ठीक है, और टेस्टी लैम्प को हम यहाँ अच्छा तरीका से हम आपको फोकस करके दिखाएंगे, ठीक है। एक टेस्टी लैम्प के एक ये वायर दोस्तों यहाँ बॉडी से टच करेंगे, ठीक है, और बॉडी से टच करके हम किक यूज करेंगे दोस्तों।
तो दोस्तों आप देख लिया, ये यानी कि ये बल्ब एकदम अच्छा तरीका से, प्रॉपर तरीका से जग रहा है, बल रहा है। तो इससे हमको ये पता चला दोस्तों, ये जो रिक्टिफायर है एकदम अपना काम कर रहा है, ये सही है, ठीक है। अगर ये टेस्टी लैम्प नहीं जगता, नहीं बलता, तो उस केस में कंफर्म हो जाना चाहिए कि ये रिक्टिफायर ख़राब हो चुका है, अपना आउटपुट करंट नहीं निकाल पा रहा है दोस्तों, ठीक है। अगर ये टेस्टी लैम्प नहीं जगता तो दोस्तों, ठीक है। और ये पूरा का पूरा लाल वाला वायर भी सही है, ये कट नहीं है दोस्तों। तो ये रिक्टिफायर आउटपुट करंट ये लाल वाला वायर में सही निकाल रहा है, यानी कि दोस्तों दो वायर में ये आउटपुट करंट निकल रहा है दोस्तों। तो एक ये लाल कलर के वायर दोस्तों डायरेक्ट हमारे यहाँ इग्निशन स्विच में आ जाता है, ठीक है, जिसे दोस्तों हम चाबी ऑन करके और स्कूटर को स्टार्ट कर सकते हैं। और एक यहीं से एक लाल कलर के वायर दोस्तों हमारे यहाँ बैटरी के प्लस टर्मिनल में आ जाता है, जिससे दोस्तों हमको बैटरी चार्ज करता है, ठीक है। तो दोस्तों ये बैटरी के प्लस टर्मिनल हम लोगों ने यहाँ टाइट कर दिया है, इंस्टॉल कर दिया है। अब दोस्तों मल्टीमीटर से भी आप चेक कर सकते हैं दोस्तों कि बैटरी चार्ज करता है कि नहीं करता है दोस्तों। मल्टीमीटर से भी सटीक चेक होता है दोस्तों, ठीक है। क्या करना है कि बैटरी को फुली चार्ज कर लेना है, जो फुली चार्ज हम लोग बोलते हैं 12 वोल्ट, ठीक है। उसके बाद दोस्तों स्कूटर को स्टार्ट कर लेना है और मल्टीमीटर की जो दोस्तों 20 वोल्ट पर सेट करके और दोस्तों यहाँ प्लस प्रोब और यहाँ माइनस प्रोब, जो मल्टीमीटर का दो प्रोब होता है, यहाँ टच करके और 20 वोल्ट पर सेट करके और हम रेस लेंगे तो मल्टीमीटर में दोस्तों 15 से नीचा रीडिंग देखना चाहिए दोस्तों। 15 से नीचा अगर रीडिंग मल्टीमीटर में शो करता, शो करता है तो उस केस में कंफर्म हो जाना चाहिए कि बैटरी एकदम प्रॉपर चार्ज कर रहा है दोस्तों, ठीक है। रिक्टिफायर भी सही है, मैग्नेट कॉइल भी सही है, वायर भी कहीं से कट नहीं है दोस्तों। अगर बाई चांस 15 से ऊपर अगर रीडिंग जा रहा है तो उस केस में दोस्तों आप कंफर्म हो जाइए कि ये रिक्टिफायर दोस्तों ख़राब हो चुका है दोस्तों। 15 से ऊपर रीडिंग नहीं जाना चाहिए दोस्तों। जब 15 से ऊपर रीडिंग मल्टीमीटर में देखने को मिलता है उस केस में दोस्तों तुरंत दोस्तों ये रिक्टिफायर चेंज कर दीजिएगा दोस्तों, नहीं तो ये रिक्टिफायर भी पड़क सकता है, ये जल सकता है और बैटरी भी दोस्तों ख़राब कर देगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने लायक आपको मिला होगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसा ही किसी हेल्पफुल वीडियो में। Thanks for watching.